अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. This is me Faiqa Hassan. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से घर में आप अपनी नोज़ पे से blackheads और whiteheads remove कर सकते हैं इंस्टेंटली। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि blackheads और whiteheads होते क्या हैं। देखिए, blackheads और whiteheads नॉर्मली हर स्किन पे होते हैं और ये बहुत कॉमन है, नॉर्मल है। और हमारे स्किन के ऊपर जो पोर्स होते हैं, जब उसमें सीबम प्रोडक्शन बढ़ जाती है तो फिर वो वाइट हेड्स बन जाते हैं, और फिर जब वो एयर की वजह से ऑक्सीडाइज हो जाते हैं तो फिर वो blackheads में कन्वर्ट हो जाते हैं, और जब उसमें बैक्टीरिया वगैरह चले जाते हैं तो वो blackheads बन जाते हैं। तो किस तरह से आप उसको रिमूव करें, किस तरह से आप जो है घर में आराम से जो आपकी स्किन के ऊपर blackheads हैं उसको रिमूव कर सकते हैं, मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। So keep on watching.
Okay जी, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मेरी नोज़ पे blackheads हैं छोटे छोटे, और मेरे ब्लैक हेड्स से ज़्यादा एक्चुअली वाइट हेड्स होते हैं। तो सबसे पहले आप स्किन को अच्छे से क्लेंस कर लें, स्किन को अपनी साफ़ कर लें। फिर आपने लेनी है पेट्रोलियम जेली Vaseline, और सिंपल पेट्रोलियम जेली आपने लेनी है जो कि मैं समझती हूँ हर घर में आराम से अवेलेबल होगी। इस पेट्रोलियम जेली से ही आज हम इसकी हेल्प से ही अपने blackheads जो है नोज़ पे से रिमूव करेंगे। आपने थोड़ी सी थिक लेयर लेनी है और नोज़ पे इसकी लगानी है। आ, अपनी ओवरऑल जो नोज़ जहाँ पे आपके blackheads हैं नॉर्मली जहाँ मैं लगा रही हूँ वहीं पे ज़्यादा होता है, पूरी नोज़ को आपने थोड़ी सी थिक लेयर के साथ Vaseline लगा के कवर करना है। फिर आपको इस तरह से एक शीट चाहिए जिसको रैपिंग शीट भी बोलते हैं, और इससे हम खाना वगैरह या बोल वगैरह को कवर करते हैं। और ये आपके होपफुली घर में होगी, नहीं होगी तो आप ले लीजिएगा, सस्ती होती है मार्केट से और बहुत चीज़ों में काम आती है। और इस तरह से आप इसको थोड़ा सा छोटा सा काट लें ताकि आपकी नोज़ जो है वो कवर हो जाए। इतने साइज़ में आपने काटना है। आपकी नोज़ पे Vaseline लगी होगी तो ये आराम से स्टिक हो जाएगी। वैसे भी इसमें चिपक होती है तो ये आराम से स्टिक हो जाती है। इसको आपने इस तरह से अपनी पूरी नोज़ को कवर कर लेना है जहाँ जहाँ आपने Vaseline अपनी नोज़ के ऊपर लगाई है। तो फर्स्ट पार्ट आपका ये है, आप अपनी स्किन को अच्छे से क्लेंस कर लें। क्लेंस करने के बाद आपने Vaseline लगानी है थिक लेयर में। उसके बाद आपने इस तरह से एक शीट लेके इस तरह की और आपने अपनी नोज़ को कवर कर लेना है। ये शीट आप अगर अगर आपके पास नहीं है तो आप ले लें, क्योंकि बहुत से चीज़ों में ये काम आती है और आ, इस रेमेडी में भी ये बहुत हेल्पफुल रहती है। फिर आपने एक छोटा टॉवल लेना है, टॉवल ही लेना है, कोई आपने रुमाल नहीं लेना है, इस तरह का लेना है। और फिर आपने गरम गरम पानी लेना है और उसमें इस तरह से अपना वो जो छोटा टॉवल है उसमें आप उसको डिप कर लें। पानी देखें इतना गर्म था कि उसमें से धुआं निकल रहा है, तो आपने इतना ही गर्म लेना है। फिर आपको आप उसको अच्छे से स्क्वीज़ कर लें और इस तरह से आपका जो ये टॉवल है छोटा, इसको आप अपनी नोज़ पे कवर कर लें। टोटल आपने पाँच से छः मिनट ये प्रोसेस करना है, लेकिन अगर आपके बहुत डीप blackheads और वाइट हेड्स हैं तो आपने दस मिनट करना है। दो दो तीन तीन मिनट टॉवल को अपनी नोज़ के ऊपर इस तरह से रखें, हल्का हल्का प्रेस करें, फिर दोबारा से गर्म पानी में उसको डिप करें और दोबारा से अपनी नोज़ कवर करें। इस तरह से अगर आपके बहुत ज़्यादा हैं blackheads whiteheads आराम से नहीं निकलते तो कम से कम दस मिनट तक दो दो मिनट या तीन तीन मिनट करके आप टेन मिनट्स तक ये करें। और अगर आपके नॉर्मल हैं तो फिर आप पाँच से छः मिनट के लिए ये करें, या तो आप एक ही बार पाँच मिनट तक नोज़ पे रखे रखें या फिर दो बार उसको डिप करके और फिर दो दो मिनट या ढाई ढाई मिनट आप अपनी नोज़ पे इस तरह से उसको कवर करें और थोड़ा सा इसको प्रेस करें नाक के ऊपर, ताकि वो जो blackheads और whiteheads आपकी नोज़ पे वो आराम से निकल जाएँ। इस तरह से आपकी नोज़ जो है वो रेड हो जाएगी कम्प्लीटली, जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। फिर आप जो शीट है वो उसको रिमूव कर दें। उसके बाद असल आपका प्रोसेस स्टार्ट होता है। इस तरह से आप हेयर पिन ले लें और हेयर पिन नहीं है तो आप कॉटन बड ले लें, मैं आगे वो भी करके दिखाऊंगी। और इसकी हेल्प से हल्का हल्का सा प्रेस करके आप जो है इसमें से अपने, ये देखें, आप देख सकते हैं मेरे वाइट हेड ज़्यादा हैं तो वही निकला निक, निकला है। तो इस तरह से आप इसको जो है क्लीन करते रहें और जहाँ जहाँ आपके वाइट हेड्स और blackheads हैं आप इस तरह से इसको प्रेस करके बहुत ज़्यादा डीप ज़ोर से ना उसको करिएगा, दबाइएगा, आराम आराम से हल्के हल्के आप उसको पूरी नोज़ पे इस तरह से करिएगा तो जो वाइट हेड्स और blackheads होंगे तो वो आराम से निकल जाएंगे। दूसरा तरीका ये है कि आप दो कॉटन बड्स ले लें जो कि हर घर में आराम से मौजूद होती हैं, या फिर कोई कपड़ा ले लें उससे भी दबा के आप, मैं आपको दो तीन तरीके बताऊंगी, आप या तो दोनों तीनों फॉलो कर लें या फिर कोई एक जो आपके पास जो आपको ईजी लगे। तो इस तरह से आपने जो है अपनी नोज़ पे से ओवरऑल जहाँ जहाँ आपने Vaseline लगाई थी वहाँ उस उसके ऊपर से आप अपना blackheads और whiteheads इस तरह से एक्सट्रैक्ट करें हल्के हल्के से। फिर आप कॉटन बड ले लें और उसकी मदद से भी आप इस तरह से निकाल सकते हैं। मैं आपको दोनों तीन दोनों तरीके बता रही हूँ। फिर आपने वही टॉवल लेना है, उससे अपनी नोज़ अच्छी तरह क्लीन कर लें और उसी से सर्कुलर मोशन में अपनी नोज़ नोज़ को एक्सफोलिएट करें करें ताकि जो और थोड़े बहुत नोज़ पे रह गए तो उसके ऊपर आ जाएँ। तो इस तरह से आपकी नोज़ के ऊपर से काफ़ी हद तक जो है वाइट हेड्स या ब्लैक हेड्स जो भी हैं वो क्लीन हो जाएंगे। Then आपने, क्योंकि आपके जो पोर्स हैं वो खुल जाते हैं, तो ये एक मैं इंस्टेंट मास्क बता रही हूँ जो कि ऑयली स्किन वालों के लिए ज़्यादा बेटर है। एक टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है बेसन, दो पिंचेस मैंने इसमें डाली है हल्दी यानी कि टर्मरिक, और एक एक चमचा मैंने इसमें डाला है दही और थोड़ा सा अर्के गुलाब। इसका पेस्ट बना के मैं फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। ये जो मास्क है ये ऑयली स्किन वालों के लिए ज़्यादा अच्छा है, बट अगर आपकी एक्सट्रीम ड्राई स्किन है तो बेसन ऑलरेडी स्किन को ड्राई कर देते हैं, तो आप अगर ये यूज़ करें तो उसमें थोड़ा सा कोई दो तीन ड्रॉप्स फेस ऑयल के भी ऐड करें ताकि आपकी स्किन ड्राई ना हो। या अगर आपके पास फेस ऑयल नहीं है, ये मास्क नहीं बनाना, तो फिर जो मैंने वो मास्क आपके साथ शेयर किया था ग्लो वाला जिसमें मैंने आटा ऐड किया था, आप blackheads और whiteheads निकालने के बाद वो बना के अप्लाई कर लें तो वो भी बहुत अच्छा है। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप सिंपली यही वाला मास्क अप्लाई करके अपने फेस पे अप्लाई कर लें, तो इससे थोड़ा सा ग्लो भी मिल जाता है, स्किन आपकी जो है सेट भी हो जाती है और जो आपके पोर्स हैं वो भी थोड़े वो हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो इस तरह से आप इसको पंद्रह बीस मिनट लगा रहने दें। पंद्रह बीस मिनट आप अपना फेस वॉश कर लें और उसको टॉवल से आप क्लीन कर लें और उसके बाद आप अपने फेस पे थोड़ा सा अर्के गुलाब या कोई फेस मिस्ट जो है अपने फेस पे स्प्रे कर लें ताकि आपकी जो स्किन है वो थोड़ी रिफ़्रेश सी हो जाए इस तरह से, और फिर आप उसको अच्छे ओवरऑल फेस पे स्प्रेड कर लें। तो ये था एक सिंपल सा तरीका कि किस तरह से आप अपनी नोज़ के ऊपर से blackheads और whiteheads घर में रिमूव कर सकते हैं।
तो मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप blackheads और whiteheads रिमूव कर सकती हैं, लेकिन एक चीज़ आप अपने माइंड में रख लें कि अगर आपके बहुत ज़्यादा फेस पे blackheads और whiteheads हैं या बहुत जो है स्किन के अंदर हैं, इस रेमेडी के साथ, इस टेक्निक के साथ भी नहीं निकल रहे हैं, तो आपको ज़रूरत है केमिकल एक्सफोलिएशन की, जो कि मैं भी करती हूँ, क्योंकि मेरे भी ब्लैक हेड्स से ज़्यादा वाइट हेड्स हैं जो कि बहुत मुश्किल से निकलते हैं स्किन के अंदर है। क्योंकि मेरी already oily acne prone skin है तो मुझे बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। तो अगर आपके बहुत ज़्यादा डीप blackheads और वाइट हेड्स हैं तो बजाय इसके कि आप उसको एक्सट्रैक्ट करके निकालें, आप केमिकल एक्सफोलिएशन यूज़ करें। जैसे कि मेरी स्किन ऑयली है तो मैं सैलिसिलिक एसिड यूज़ करती हूँ। इस तरह आप भी अपनी स्किन के हिसाब से केमिकल एक्सफोलिएशन यूज़ करें, जिस पर मैं इंशाल्लाह बहुत जल्दी वीडियो बनाऊँगी। तो ये जो रेमेडी है ये उनके लिए है जिनके बहुत ज़्यादा नोज़ पे वाइट हेड्स या blackheads हैं और ऊपर ऊपर हैं, जो कि आराम से ईजिली निकल जाएंगे। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा डीप है, स्किन के अंदर है, स्टबर्न है, तो वो आप केमिकल एक्सफोलिएशन करके निकालें तो ज़्यादा बेटर है, जो कि एक सेफ़ भी है तरीका और उससे जो है वो आपकी blackheads और वाइट हेड्स काफ़ी हद तक रिमूव भी हो जाते हैं। लेकिन अगर आप सलोन जाके उसको निकलवाती हैं या आप आराम से घर में निकालना चाहती हैं बजाय आप सलोन जाके अपना टाइम वेस्ट करें, तो बेटर है कि फिर आप इस रेमेडी को फॉलो करें, जिससे आपकी काफ़ी हद तक blackheads और वाइट हेड्स नोज़ पे से रिमूव हो जाता है। उसी के साथ साथ बहुत सारे और भी रीजंस हैं कि ब्लैक हेड और वाइट हेड्स क्यों होते हैं। कुछ लोगों के कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो वाइट हेड्स फेस पे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, या फैट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो वाइट हेड्स हो जाते हैं। ऐसे बहुत सारे रीजंस होते हैं। पहले आप ये रीज़न भी मालूम करें कि आपके इतने ज़्यादा हैं क्यों, उसके बाद फिर आप उसको ट्रीट भी करें। साथ ही ये कि फेस की क्लीनिंग का आप बहुत ख्याल रखें, क्लेंजिंग सुबह शाम ज़रूर किया करें ताकि आपके पोर्स में कोई भी बैक्टीरिया वगैरह ना जाए। और अगर आप स्क्रब करते हैं फेस पे तो उसके बाद अच्छा सा टोनर फेस पे यूज़ करें ताकि अगर आपके पोर्स ओपन है तो वो फिर दोबारा से बंद हो जाएँ, थोड़े मिनिमाइज हो जाएँ, ताकि उसमें कोई भी बैक्टीरिया वगैरह ना जाए और वो blackheads और वाइट हेड्स में कन्वर्ट ना हो या फिर कोई पिंपल ना बने। तो I hope guys आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और मैंने कोशिश की कि मैं आपको हर चीज़ डिटेल में बता सकूँ, समझा सकूँ। आपका कोई भी क्वेश्चन है तो do let me know in the comment section. और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में रखिएगा याद। अल्लाह हाफिज़।